तेरी पुझाए पर युद्ध के लिए भर बढ़ा रही है अब और मिश्रामने मैं तुम दोनों मादा और पुत्र को ए साथ युद्ध के लिए छुनोती देता हूं आज से संसार मा और पुत्र के एक नए रूप से परीचित होगा उनके कलोचंडी विनाय को रूप से आनन्द आएगा बहुत आनन्द आएगा माटा और पुत्र को एक साथ पराजित करने में तुमारा कोई प्रहार सपल नहीं होका तुमारा कोई प्रहार सपल नहीं होका तुमारा कोई यह प्रहार सपल नहीं होगा एक वहीं होगा वहीं होगा आएगा नहीं होगा जाएग से अचो को आएगा प्रहार ताप नहीं, सबका का पिनाश्क नहीं माता रुकी, मुझे आक्रमन करने दीजी कौन सी शक्ति इसका कवच बन रही है जिसके कारण हमारे शस्त्र इसे आहत करना तो दूर इसका स्पर्श भी नहीं कर पा रहे है देखा, तुम से सुरक्षित रहने के लिए मुझे अस्पर शस्त्र की आवशक्ता नहीं शस्त्र खाड़ा हूँ मैं? हाँ, मुझे पर वार करो मैं भी तो देखूँ, क्या तुम दोनों मुझे? नेश मात्र भी पीड़ा पहुँचा सकते हो या नाए? क्या हुआ? पुना विश्राम की आवशक्ता है? या पराजे सुविकार कर ली? माता पीड़ा से स्मरण हुआ जब मुशक जी के सुवेद की एक बून इसके तन पर गिरी थी तो इसकी त्वचा भस महो थी थी इसलिए जो इसने स्रिष्टी से छीना है वही जल इसे दुर्बल बनाता है मैं इसके अंत के लिए पृच्वी के गर्ब से जल निकाल सकता हूँ किन्तु ये तब तक संभव नहीं जब तक ये दुष्ट हमारे निकट है क्यों विचार करने में समय व्याद कर रहे है मुझे पराजित करने का कोई उपाय नहीं कहीं तुम्हारे विचार करते करते ये धर्ती अकाल से कंकाल में न बदल जाए ताब नहीं श्राप हूँ मैं सब का विनार्ष हूँ मैं विनार्ष हूँ मैं पुत्र, स्थिती बहुत गंभीर होती जा रही है, संपूर्ण धरती और उसके बासी अब कश्ट में हैं, पुत्र. हमारे पास अब अधिक समय शेश नहीं है, पुत्र, तुम्हारा उपाय उट्टम, तुम अपना कार्य करो पुत्र, और तब तक इसे तुमसे दूर रखती है. अमार उमय, मेरे तपोबल की शक्ती, और हसुर्गुरु शुक्राचारे के आशिरवाद में जे, अमार बना दिया, इसलिए, मेरे अंध का सौपी बिद्रा छोड़ा, और अपनी पराजय स्विकार कर, चली जावे आस, अभी भी समय है. अशुर्गुरु शुक्राचारे, उन्हें तो मैंने इस अशुर के साथ देखा था, वो इसे कुछ दे रहे थे. मुझे किसी प्रकार ये बात गजानन तक पहुचानी होगी. हमारे असरों से तुम आवशे ही सुरक्षित कुछ तुम्हारे असर तो तुम्हें आगात दे ही सकते हैं. अंदखक, एवशूर रहे तुम्हा देकित बात तक तुम्हें आता। कि सकता में मैं, मैंने स्थे स्थे एूआ नंवा, याले मीन रुप गोंते ओंड हुर, से रूने सुरक्यों आपुथ मा, यह तो गजासुर द्वित्य की चितकार थी हाँ, उसके चितकार के साथ महंद्रपूरी के असुरों के चितकार भी बढ़ती जा रही है यदि वो उसफल हुआ, तो महंद्रपूरी के प्रत्य गड़ से रोने की ध्वनी सुनाए देगी किन्तु तुम्हारी मा, माया सुरा से, उसे उसफल नहीं होने देगी मैं इस दुष्ट असुर को कदा पिस सफल नहीं होने दूगा सफल तो माता और माता पार्वती इनन्दन ही होंगे किन्तु मुझे उन तक पहुचना होगा, उन्हें बताना होगा कि इस दुष्ट की भेट असुर गुरु शुक्राचारी से हुई थी और गुरु शुक्राचारी ने उस गजा सुर्थूती को कुछ दिया भी था मा और गणेश इस संकट को टालने का जो भी उपाय कर रहें उसमें उन्हें शीगरता कर दी होगी शीगरही कुछ करो गणेश कुछ करो मा माता मैं शीगरही शीगरही जल निकालने का उपाय करता हूँ यृष्टा से जोर्पोझ जो जोर डांटी जोर्य करतो है जोर्प्ने का आँ प्योद्यच से जोर्पी कर दोक्त पर तालने क wysak़े जोर्य होगी जोर्रम दूजक्त डर्म मसार्भुतेशूell मथ्च पर दीया जोर्ली होगी मैं सोयम को रुख क्यों नहीं पा रहा हूँ औरी कैसी परचाही देरा पिछा करें प्रभू जल मिला आपको बताईए ना मिला क्या नहीं कठे नाय कितने भी हो तो मुझे गनेस जी तर पहुंचना ही होगा एक बून भी नहीं है कदाचित गजासुर के कारण जल का स्तर बहुत नीचे चला गया है मुझे अपनी सून और गहराई में ले जानी होगी मुझे अपना संतूलन लोटाने में सपालू होगे कदाचित भूल हुई मुझसे मैंने तुम्हें जो अफसर दिया तुम कदाचित उसके योग्ये ही नहीं मेरी योग्यता पर संदेह करना आपकी भूल है तो प्रमानित करो अपनी योग्यता को विनाश करो उन देवताओं का मेरी महेंद्र पुरी का नहीं अब महेंद्र देवताओं को कोई आसर नहीं दूँगा क्या हुआ मा कैसी दशा है उसकी कुशल है और इस कुशलता का अभास मुझे तब होगा जब वो इस कारे को संपन्द करेगा जिसके लिए हमने उसे बुलाया था माता रिशी पुलस्त रिशिवर आप तनिक भी चिंता मत कीजिए नहीं कड़े जी कड़ा अजित ये संपल नहीं है क्योंकि असुर्गुरु सुक्रचारी ने गजासुर्दूती को कुछ दिया था सावधान देवी सावधान गजासुर्दूती आराई तुम्हें दंद देने के लिए तुम दोनों का नाश करने के लिए माता, रिश्वर का अनुमान उचित है असुर्गुरु शुक्राचारी ने उस दुष्ट को कुछ ऐसा अवश्य दिया है जिससे उसकी शक्तियों में व्रिद्धी हो जाती है तभी तो यहां से दूर होने पर भी उसका प्रभाव कम नहीं हुआ तब तो हमें उसकी सुरक्षा के उस आधार को भी ढूणना होगा इस शृष्टी में जो कुछ भी हो रहा है वो मुझसे छुपा हुआ नहीं है क्योंकि यह शृष्टी और कोई नहीं स्वाए मैं ही शृष्टी है तर्थी के अत्यन तनी का ढूम है और अपनी वीजाय के भी यह शृष्टी के अविद्वन्ष्टा जिसने महंद्रपुरी को भी कम्पीट का तिया इस शृष्टी और नहीं है यह कैसे समभा हुए इनन मेरा मास्तर कैसे डूब लिया उसे तर्थी से बहर किसे निकाल लिया यही था ना वो महा अस्तरदुश जिस पर तुम्हे एहंकार था जिसके कारण तुम सुरक्षित थे तो लो, स्वायम इसे नश्ट होते देखो से यही थे, भाएने मैंदी स्वारे की तुम्हें इस महास्त्र की यह विशेष्टा इसको किर्यानुवित करने के बाद इसे तभी रोका जा सकता है जब कोई से नश्ट कर दे महास्त्र नश्ट वा मेरा मैं अभी बीजेवित अब मेरा तब ही मेरा आस्त्र बनेगा तुमने मेरा आस्त्र गंडित किया इसका तंड तुम्हे अवश्च्य मिलेगा तेडी प्रभू आपको जल मिला मुशक जी जब तक मैं जल ढूनता है आप उस असुर को रोकिए मैं मैं कैसी प्रभू क्यों क्यों नहीं अब तो उसका महास्त्र नश्ट हो गया है तो आप अकेले ही परियाप्टें उसके लिए क्यों अनेको बार मुझे युद्ध में विजय तो दिला चुके हैं ना आप उचित कहा प्रभू आपने मेरे अपार उत्सहा और सहस के आगे कि दूष्ट गजासुर धित्यक कदा भी नहीं टिक सकेगा एट उच्छिमूशक अड़ जाओ मेरे सामने से तू तो क्या ना तेरी तेवी ना तेरा वो सौमी मुझे रोक पाएगा इस प्रकारनों में मेरा अस्ट्र नष्ट किया है मैं उनकी शिष्टी नष्ट कर दूगा मैं पहले मेरा सामना तो कर लो मैं किसी तुच्छ कीट का सामना नहीं करता इसे मसल गरक देता ताप नहीं ह। शाप हूम आप हम। ताप हू यह स्राप मुशक से चटक राता है चौर चौर हो जाता है अब अ अपने अंत के लिए वायार हो जाओ आप तुम पर वर्त्यू का वार होगा वो तंडो मुशक तुमें जात नहीं, ताब नहीं, श्राप हुँ मैं, सब को सरवनाश हुँ मैं देत्य जी, आप का भी बाप हुँ मैं कहीं तो जल मिलेगा मुझी मुशक, आज तुम कुछे ले जाओगी ऐसे घुमो मत मुशक, सास है, तो स्तिर रहकर दिखाओ अलो, रुक गया मैं, स्तिर हो गया प्रभू, आप मैं इसे और नहीं चका सकता, ठाक गया मैं कुछ तो कहीं, जल मिला आपको ठाक है, आप कैसे भागोगी मिला आपको प्रभू, जल मिला आपको हम आत मेरी सुरक्षा वोगा है मसाम्माओ, यह जल कहां से मिल गया ही नहीं, और इसका बाहू, मेरी और क्यों आ रहे, इनने ये रहस्य के से ग्याद हुआ, कि जल सियाहाद हो सकता हु मैं, आयू निशीवर, हम दोनों अपने प्लास बुझाते हैं, हम् यह क्या हमें आकाल से मुक्ति लिए इसका आर्थ है कि गजास और द्वितियब पराजित हो गया जब प्रकृति पुन है एक बार अपने वास्तविक रंग रूप में खिल खिलाने लगे तो इसका अर्थ पष्ट है कि सब कुछ सामान्य है और इसका एक अर्थी ये भी है कि मा और गणेश सफल हो गए है हूल होना प्रकृति है मान लेना संस्कृति है और उसे सुधार लेना प्रगति है और तुम्हारी प्रगति मा की शरण में ही जाकर होगी यदि तुम्हें ये स्वीकार नहीं तो तुम्हारे तब की शक्ति भी तुम्हें जीवित नहीं रख सकेगी क्यों क्यों नहीं इतना कठोर तब किया है मैंने तो उसकी शक्ति मेरी रक्षा क्यों नहीं गरेगी मेरे तप और युशी के तप में भला क्या वेद है जो आप इसके पुका सुनकर बेरा वद्ध करने चली आई क्या हम असूरों का तप तप नहीं होता फिर हमें उसका उचित फल क्यों नहीं मिलता न्याए और धर्म के पालक है न आप तो कहा है आपका न्याए कहा है आपका धर्म जो मेरे तप का फल देने में इतना संकोश कर रहा जबकि मुझे अभी इसकी सबसे अधिक आवशकता है ये कैसा न्याए है ये कैसा धर्म है आपका तुम्हारे प्रश्न का उत्तर देकर मैं तुम्हें धर्म और अधर्म का भेद अवश्य समझाओंगी गजा सुड़वितियर किन्तु ज्यान को आत्म साथ करने के पूर्ट उसको बाने वाले को अपने मन को शांत करना आवशक होता है अपने चित को शांत और स्थेर कर अपना आसन ग्रहन करूँ किन्तु मैं कहा हूँ और ये सब क्या हो रहा है तुम्हें तुम्हारे तब के फल स्वरू वो ज्यान प्राप्त हो रहा है जिसे तुम पाना चाहते थे ज्यान चाहिए मुझे समझ आएगा जब तुम्हारे ज्यान की भूप मिटेगी किन्तु उसके पूर अपने पेट की भूप मिटाओं आओ भोजन करो संकोच मत करो अपना आसन ग्रहन करो और भोजन करो संकोच तो आप कर रही है भोजन देने ये तो रिक्त है तुम्हारे तप और कर्मों से अर्जित भोजन तो तुम्हारे पोठलियों में है उसे निकालो और खालो ये पोठलियों मेरे पास किसे आवे इसमें तो कुछ में नहीं है माता मेरी पोठली में तीन पूरिया है साथ में भोजन करने बैठे हो तो किसी का पात्र भोजन से रिक्त ना हो इस धर्म का पालन तो असुर भी करते हैं इसमें कैसा धर्म धर्म ये तो अपना अपना भाग्य है इसके भाग्य में भोजन नहीं तो इसमें मेरा क्या दोश धर्मोचित तो ये है, कि यदि किसी के पास भोजन ना हो, तो उससे भोजन बाट लो नई, धर्मोचित हो या ना हो, मैं अपना भोजन नहीं बाटूँगा इस युद्ध में मैंने पहुत श्रम किया है, मुझे भूक लगी है, मैं खाऊंगा गजासुर्द्वितिय, यदि तुम ये समझना चाते हो, कि इतने तब के बाद भी, धर्म के अनुसार तुम मृत्यों के भागी क्यों बने, तो सर्व प्रथम, अपना भोजन बाटने का धर्म ने भाटूँगा मन तो नहीं कर रहा, किन्तु समझना भी चाते हो, उचित है, बाट लेता हूं अपना भोजन, किन्तु आठ पूरियों को तीन भाग में कैसे बाटेंगे प्रत्येक पूरि को तीन भागों में बाट ले, तो हमारे पास 24 भाग हूंगे, और सभी को 8-8 भाग मिल जाएंगे देखा, यदि इच्छा हो, तो समाधान मिल ही जाता है अब विलम मत करो, और बाट लो अपनी पूरियों को अब आप तीनों 8-8 भाग लेकर भोजन करो गजा सुल्द्वितिय, संकोच मत करो, जाओ तो अब जब तुम्हारा पेट भरा है, तुम निश्चिन्थ हो, तो तुम ये समझ सकोगे कि धन किस प्रकार नयाय करता है मुझे तो लग रहा है आप उल्ज़ा रही है, यहां क्या हो रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा प्रिशी पुलस्य, इन दोनों ने आपके साथ अपना भोजन बाटा, तो क्या आप इन हे, कुछ नहीं देंगे किन्तु मैं क्या दुमाता, मेरी पोटले तो बिल्कुल रिक्त है ये देखे ये लेजे, आप दुनों आपस में समान रुप से बाट लीजे, नहीं, समान ज्योप, मैंने अधिक पूरिया दी है, तो इन स्वर्ण मुद्राओं में मेरा भाग भी अधिक ही होगा, यही धर्म है, जितनी पूरी उतनी मुद्राएं संख्या से अधिक भाव महत्व पूर्ण है, मैंने भी आपके समान अपना भोजन बाटा है गजा सुर्धुतिय जी तो इन स्वर्ण मुद्राओं का बटवारा ऐसा होना चाहिए, कि हम दोनों को समान भाग मिले, चार मुद्राएं आपकी और चार मेरी होगा, तो एक और छलावा तुम देवताओं का, अधिक पूरिया मैंने दी थी, तो अधिक स्वर्ण मुद्राएं, मेरी हुई, यही ध अब आप ही बताईए माता, किसको कितना भाग मिलना चाहिए, गजासुर द्वितियक को साथ और गणेश को मात्र एक स्वर्ण मुद्रा मिलनी चाहिए किन्तु माता, यह आपका कैसा निर्णा है जगत के कल्यानार्थ अपने सीमित साधनों में से भी जोव्यक्ती दान देता है, वही सचे अर्थों में जगत से कुछ प्राप्त करने का अधिकारी होता है कि कर दो भी दो प्राप्त करने का अभाव देता है